ठीक है, thank you. मेरी बात को फिर से सुनेंगे। हम बात कर रहे हैं डिपेंडेंट ब्रांच, इनके बारे में। तो इनके लिए <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आना चाहिए वो ये, who is calculating profit और लॉस। तो बताओ, मैंने आपको ये बताया प्रॉफिट और लॉस कौन कैलकुलेट कर रहा है? Head office. क्या ये बात आपको बेकार नहीं लग रही कि सर आपने कितनी बार आपने ये बता दिया कि हेड ऑफिस प्रॉफिट निकाल रहा है, हेड ऑफिस, इसमें इतनी इंपॉर्टेंट बात क्या है? कुछ भी नहीं। क्या ये बदलने वाली है कुछ देर बाद? क्या ऐसा हो जाएगा कि मैं बोलूँगा ब्रांच के लेवल पे प्रॉफिट निकालना है? इसका मतलब क्या जो अभी आपको यहाँ दिक्कत दे रहा है, मैं बेस ही चेंज कर दूँगा आपके सोच का, बोलूँगा नहीं नहीं ब्रांच के लेवल पे काम करो, तो क्या उलझन और बढ़ जाएगी? नहीं नहीं दक्ष, इंडिपेंडेंट में नहीं, डिपेंडेंट में भी मैं आपको बोलूँगा, डिपेंडेंट में भी हम ब्रांच लेवल पर भी प्रॉफिट निकालेंगे। ओके, तो क्या समस्या आ जाएगी कि नहीं आएगी? हम्म, ओके। अच्छा, जब हम हेड ऑफिस लेवल की बात करते हैं तो मुझे यह बताओ, हेड ऑफिस लेवल के अंदर आपके पास जो मेथड्स हैं वो कितने मेथड्स हैं? एक मेथड है डेटर्स मेथड, जो आपका बुक्स ऑफ हेड ऑफिस का एक्चुअल मेथड है, बुक्स ऑफ हेड ऑफिस का एक्चुअल मेथड है, जिसमें हम लोग अकाउंट्स कौन-कौन से बनाते हैं, जिसमें हम ब्रांच अकाउंट बनाते हैं, जिसमें हम अपने पास जो आइटम्स लिखते हैं वो बताओ किस पर लिखते हैं? आइटम लिखते हैं एट आईपी और लोड भी लिखते हैं। मुझे ये बताओ आइटम्स एट आईपी क्यों लिखते हैं? Because हम जब गुड्स सेंड करते हैं तो एक्चुअल में आईपी पर जा रहे होते हैं। और हम लोड फिर क्यों लिखते हैं? क्योंकि किसके लेवल पर प्रॉफिट निकाल रहे हो? फटाफट से बताओ, हम लोड क्यों लिखते हैं? क्योंकि आप हेड ऑफिस के लेवल पर काम कर रहे होते हो, तो हेड ऑफिस के लिए लोड जो है वो हटाना जरूरी हो जाता है। क्या मैं कॉस्ट लिख सकता हूँ डायरेक्ट? क्या मैं डायरेक्ट कॉस्ट लिख सकता हूँ? भाई आईपी लिख के लोड डालना, the answer is no, because date का फर्क होता है, भेजने की डेट अलग होती है, लोड की डेट्स अलग होती है। देयरफॉर आपको एक तो ये ब्रांच अकाउंट बनाना पड़ता है, एक बनाना पड़ता है गुड्स सेंट अकाउंट।
गुड्स सेंट के अंदर क्या आप गुड्स सेंट को भी लिखते हो जो कि उनका आईपी होता है, और गुड्स सेंट का लोड भी लिखते हो? फटाफट से बताओ, गुड्स सेंट का आईपी भी लिखते हो, गुड्स सेंट का लोड भी लिखते हो, गुड्स रिटर्न्ड का आईपी भी लिखते हो और गुड्स रिटर्न्ड का लोड भी लिखते हो। और बताओ इन सब का रिजल्टेंट फिगर कहां जाता है? ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है। इनका रिजल्टेंट कहां जाता है? ट्रेडिंग में जाता है। यह भी खाता बनाना पड़ता है। इसके अलावा हमें स्टॉक रिजर्व अकाउंट भी बनाना पड़ता है, जो कि एक प्रोविजन अकाउंट है, जिसमें आपके पास जो ओपनिंग प्रोविजन थी उसको हम कहां डाल देते हैं? हम उसे ब्रांच अकाउंट में डाल देते हैं और बाय ब्रांच अकाउंट से नई प्रोविजन बनाकर सीडी डाल देते हैं। ये फालतू का खाता है, पर आपका इंस्टीट्यूट ये पूछ सकता है, इसलिए मैं बार-बार करता हूं। क्या ये बहुत कॉम्प्लेक्स है? दो आइटम है इसके अंदर, तो मैं चाहता हूं आप बार-बार प्रैक्टिस करें। इवन क्वेश्चन में ये इतना बना नहीं जितना मैंने चर्चा कर डाली। आपको हैरानी होती है यार क्वेश्चन में तो पूछ नहीं रहा, ये हमारे दिमाग का है, रोज चाटते हैं कि ये बनाओ, ये बनाओ, ये बनाओ। हर सवाल के अंदर करोगे प्रैक्टिस हो जाएगी, क्या दिक्कत है? क्या इस मेथड में मिसिंग फिगर्स हो सकती हैं जिसके लिए मुझे मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट बनाना पड़ता है? फटाफट से बताओ। The answer is yes. जब मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट बनता है तो ये आईपी पे बनता है। बताओ क्यों ये आईपी पे क्यों बनता है? क्योंकि आप कौन है, जूम आउट करो, आप कौन है <clears throat> फटाफट से बताओ, आप कौन है? Head office. आपको डाटा चाहिए, आपकी किताबें तो है नहीं, वो किताबें किसकी हैं? ब्रांच की। तो आप ब्रांच को कॉल करते हो और कॉल करके डाटा लेते हो, वहां से पता चलता है। ये एक बच्चे ने भी क्वेश्चन पूछा था, सर हर क्वेश्चन में लिखा होता है कि ब्रांच हेड ऑफिस को वीकली रिटर्न्स भेजती है। वो बच्चा बोल रहा है इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जो मैं आपको बोलता हूं ना, हमने ब्रांच को फोन करके पूछा कि बताओ तुम्हारा स्टॉक कितना है। रियल में ये फोन नहीं होते। रियल में क्या होता है, एक स्टेटमेंट बनाकर ब्रांच हर रोज या हर हफ्ते या हर जो भी डेट होती है उस पर भेजती है। You are understanding? तो रियल में कोई फोनों से काम नहीं होता, रियल में कुछ डॉक्यूमेंट से काम होता है। मेरे को वो डॉक्यूमेंट चाहिए नहीं होते, इसलिए हम फोनों की बात करते हैं। हाँ, रिटर्न्स मतलब स्टेटमेंट। ओके, एक बच्चा कहता है रिटर्न तो खाली टैक्स की होती है, तो अरविंद अपने दिमाग को खोल लो। रिटर्न का मतलब वापसी होता है, वापसी मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन की वापसी, चाहे कागज की वापसी, किसी भी चीज की भी वापसी। ओके, तो रिटर्न्स is basically normal word. अब मुझे यह बताओ, क्या इसमें मेमोरेंडम, अच्छा, और जब मुझे ब्रांच सामान दे, जब मुझे रिटर्न भेजती है तो क्या ब्रांच का डाटा आईपी पे आता है मेरे पास? बताओ ब्रांच का डाटा आईपी पर क्यों आता है? क्योंकि ब्रांच को पता ही क्या है। बताओ ब्रांच को पता ही क्या है? आईपी। तो आईपी मुझे बताता है वो।
यहां पर भी डेटर अकाउंट बनता है, यहां पर भी हमारे पास कैश अकाउंट बनता है, <clears throat> डिपेंडिंग अपॉन क्या फिगर मिसिंग है। इस मेथड की जो बेसिक अप्रोच है वो क्या है? वो अप्रोच है हेड ऑफिस ने क्या दिया वर्सेस हेड ऑफिस ने क्या लिया। यह बेसिक अप्रोच है। इसका मतलब हमारे यहां से क्या जा रहा है और क्या आ रहा है। वैसे क्या दिया तो तीन ही चीजें जाती हैं, एक तो ओपनिंग बैलेंसेस जाते हैं, इसके अलावा गुड्स सेंट जाते हैं, इसके अलावा कैश सेंट जाता है। अब उसके लिए सवाल वाला आपको ना अलग-अलग तरह की अंग्रेजी लिखता है कि हम पैसे भेजेंगे कि नहीं भेजेंगे, या वो पैसे काट लेगा उसमें से, या रेमिटेंस में आएगा, या फर्नीचर के लिए चेक जाएगा। क्या वो आपको क्वेश्चन में ठीक से पढ़ना पड़ता है? अप्रोच ये है, पर पढ़ना पड़ता है। और हेड ऑफिस से क्या लिया तो मुझे बताओ हेड ऑफिस से क्या-क्या लेते हैं? क्या क्लोजिंग बैलेंसेस लेते हैं of all the assets and liabilities? All the assets and liabilities, your assets and liabilities may be missing, you have to find it them out. अच्छा, और क्या लेते हैं? क्या गुड्स रिटर्न भी लेते हैं? The answer is yes. मैंने आपको अपने एक्सपीरियंस से बताया, सेल्स के अंदर नेट कर लो जरूरी, वरना गलती हो जाएगी। बाकी गुड्स सेंट गुड्स रिटर्न को नेट करके भी कर सकते हो, बिना नेट किए भी कर सकते हो। बिना नेट किए दो बार लिखोगे, नेट करके एक बार लिखोगे। तो आप अपने पास दोनों में से कोई अप्रोच ले सकते हैं उसके अंदर। और एक हमारे पास इसमें कैश रेमिटेंस आती है। तो कैश रेमिटेंस में हम क्या मानते हैं कि हमारे पास कितने का कैश आया होगा। <clears throat> मृदुल कह रहा है कि एसपी ग्रेटर देन आईपी होता है। Normally the answer is no, normally नहीं होता, बट कभी कभार हो सकता है, ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताओ, इसके अंदर अल्टीमेटली जब प्रैक्टिस करोगे तो ही बात बनेगी, तो ही बात बनेगी। बात करते हैं दूसरे मेथड की। दूसरा मेथड कौन सा था? दूसरा मेथड मैंने आपको कराया final account method. Final account method में मुझे कुछ ज्यादा आपके साथ मत्थापच्ची नहीं करनी पड़ी। मुझे ये बताओ इसमें जो बनता है वो क्या बनता है? इसमें बनता है ब्रांच का ट्रेडिंग अकाउंट, ब्रांच का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। इसमें भी कोई मिसिंग फिगर्स हो सकती हैं। अगर कोई मिसिंग फिगर होंगी तो क्या मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट बनाया जाएगा? बताओ किस पर बनाया जाएगा? मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट किस पर बनाया जाएगा? <clears throat> वो कह रहे हैं कॉस्ट पे बनाएंगे। भाई साहब इसमें भी आईपी पे बनाया जाएगा। मिसिंग फिगर तो ब्रांच के ऊपर से डाटा आ रहा है, जो ब्रांच डाटा दे रही है वो देती है आईपी का, यहाँ कॉस्ट कहाँ से आ गई नालायक कहीं के। <clears throat> ये वही डाटा है, अगर मिसिंग है तो आप उसको इस मेथड में कैलकुलेट करोगे, सेम वही चीज यहाँ पर भी है। यहाँ का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ हम कंपेयर करते हैं, किसे कंपेयर करते हैं? कॉस्ट वर्सेस सेल्स को। किसे कंपेयर करते हैं? कॉस्ट वर्सेस सेल्स को। तो क्या जो डाटा भी आपका मिसिंग है उसकी कॉस्ट निकालनी पड़ेगी आपको, हमें उसकी कॉस्ट निकालनी पड़ेगी, फिर वर्सेस सेल्स के साथ उसे कंपेयर करोगे। तो हमें अपने पास इसके अंदर ऐसा काम करना पड़ता है। ये बहुत सिंपल सा एलिमेंट्री मेथड है, इसके अंदर कोई ज्यादा मत्थापच्ची होती नहीं है। फिर आगे आपके पास एक और भी मेथड, वो है स्टॉक एंड डेटर मेथड। मुझे बताओ इसमें बनता कौन कौन सा है? इसमें बनता है एक तो ब्रांच स्टॉक अकाउंट, ये वही वाला है जो मेमोरेंडम है, तो मुझे बताओ किस पर बनेगा ये? <clears throat> ये वही वाला है जो मेमोरेंडम है, किस पे बनेगा ये? ये आईपी पे बनेगा। यहाँ बनेगा फिर से मेमोरेंडम डेटर अकाउंट, नॉर्मली जैसे बनता है। इसमें एक फालतू का खाता बनाया जाता है ब्रांच एक्सपेंसेस अकाउंट, जिसके अंदर हम सारे के सारे कैश वाले खर्चों को डाल देते हैं। <clears throat> हम इनसे लेटर ऑन इस अकाउंट के साथ एक ब्रांच का एडजस्टमेंट अकाउंट बनाते हैं। मुझे बताओ एडजस्टमेंट अकाउंट में क्या लेते हैं हम लोग? <clears throat> हम एडजस्टमेंट अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर उसका लोड लेते हैं। क्या लेते हैं? इसका लोड लेते हैं। प्लस क्या सरप्लस भी पूरा का पूरा ले लेते हैं? अगर कभी सरप्लस आ जाए तो सरप्लस भी पूरा का पूरा ले लेते हैं। The answer is yes. क्या हम सेल्स का लोड लेते हैं? <clears throat> हम सेल्स का लोड नहीं लेते हैं, उसके बगैर काम करना है। और इससे क्या निकल आता है? जीपी। इस जीपी के अंदर जो भी खर्चे हैं क्या वो डेटर अकाउंट से आ जाएँगे या यहाँ से आ जाएँगे? तो इससे हमारा नेट प्रॉफिट निकल आता है, इससे हमारे पास नेट प्रॉफिट निकल आता है। <clears throat> अ, अभी ना ये वो वाले खर्चे हैं जो कैश में हुए थे, लेकिन जो डिस्काउंट और डेटर वाले टाइप खर्चे हैं वो इसमें ना आकर वो डायरेक्ट जाते हैं, और कुछ नहीं, ये फालतू का है और कुछ नहीं, आपको ये बनाना पड़ सकता है। तो मैंने कहा हमें ऐसा ऐसा करना पड़ता है। मेरे पास अभी भी इनके अंदर <clears throat> कुछ बातें डिस्कस करने वाली हैं। मुझे ये बताओ, यदि आप कहीं पर भी स्टॉक अकाउंट बना रहे हो, कहीं पर भी स्टॉक अकाउंट बना रहे हो, तो मैंने आपसे क्या बोला? <clears throat> मैंने कहा साहब स्टॉक अकाउंट जब बनाओगे तो एबनॉर्मल लॉस या नॉर्मल लॉस जो होगा ये कहाँ जाएगा? This will be credited to branch stock account. ध्यान दें, क्या नॉर्मल लॉस भी मैंने कहा क्रेडिट करना है? The answer is yes.
इसका मतलब स्टॉक अकाउंट में तो दोनों क्रेडिट हो जाएँगे, स्टॉक अकाउंट में तो दोनों क्रेडिट हो जाएँगे। लेकिन जब आपको मैंने आपसे कहा कि ट्रेडिंग अकाउंट बनाओ तो मैंने आपसे कहा कि एबनॉर्मल लॉस क्रेडिट हो जाएगा क्योंकि ये इनडायरेक्ट खर्चा है, और फिर ये abnormal loss P and L में डेबिट हो जाएगा, यानी ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा और पी एंड एल अकाउंट में डेबिट हो जाएगा अगर कभी सवाल में एबनॉर्मल लॉस आ जाता है तो। नॉर्मल लॉस का इसमें क्या ट्रीटमेंट होता है? नॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट इन ट्रेडिंग अकाउंट बताओ जी क्या होता है? नो ट्रीटमेंट, यानी वो ऑटोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, इसलिए हम उसको अलग से कोई ट्रीटमेंट नहीं करते हैं। ये मैंने आपके साथ बात करी। अगर मैं यही बात करूँ ब्रांच अकाउंट में एबनॉर्मल लॉस और नॉर्मल लॉस का क्या होगा, फटाफट से बताओ। तो आप यहाँ सोचते हैं हेड ऑफिस ने क्या दिया और क्या लिया, तो हेड ऑफिस क्या ब्रांच के लॉसेस के बारे में बात करेगा? वो तो सिर्फ देख रहा है मैंने क्या दिया क्या लिया, ब्रांच के आग लग गई तो मुझे क्या करना है, कुछ भी नहीं। इसका मतलब यहाँ इसका क्या होता है, नो ट्रीटमेंट। लेकिन क्या इसी में स्टॉक अकाउंट बनेगा तो ट्रीटमेंट करना पड़ जाएगा आपको? क्या मान लो इसी मेथड में ही स्टॉक अकाउंट बन गया तो ये ट्रीटमेंट हो जाएगा? The answer is ये तो अलग चीज हो गई ना, ये तो अलग आपके डेटा की इंफॉर्मेशन अगर हो तो। फाइनल अकाउंट में हमने आपको बता ही दिया, फटाफट से बताओ नॉर्मल लॉस का क्या ट्रीटमेंट होगा? नो ट्रीटमेंट। और एबनॉर्मल लॉस का क्या ट्रीटमेंट होगा? फटाफट से बताओ एबनॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट क्या होगा? क्रेडिट कर दो। और इसमें एबनॉर्मल लॉस का क्या होगा? डेबिट कर दो। और अगर मान लो स्टॉक अकाउंट बना रहे हो तो क्या दोनों लिखने पड़ेंगे आपको? अगर स्टॉक अकाउंट बना रहे हो तो क्या दोनों लिखने पड़ेंगे credit side? The answer is yes. अब बारी आ गई इसकी कि अगर हम इसके बारे में बात करें तो मैंने इसका एक भी सवाल नहीं कराया, नई बात बोलने वाला हूँ, बोल दूँ कि इसमें क्या होगा एबनॉर्मल लॉस नॉर्मल लॉस का। अगर आपको याद हो तो कल भी मैंने आखिरी में कहा था कोई बात रह गई है, वो यही बात रहती है, अभी भी पे रहती है, तो डिस्कस कर दें। <clears throat> ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट में आप जब लोड लेते हैं तो आप एबनॉर्मल लॉस का भी लोड रिवर्स करेंगे, क्रेडिट करेंगे। <clears throat> आप अपने पास क्रेडिट नहीं डेबिट, क्योंकि आपका सपना टूट रहा है, आपका इतने रुपए का एबनॉर्मल लॉस का भी डेबिट आएगा, लोड आपका सपना टूटेगा। और एबनॉर्मल लॉस की जो कॉस्ट है उसका लॉस कहाँ जाएगा? उसका लॉस पी एंड एल में जाएगा। क्या आपका एबनॉर्मल लॉस का यही कॉन्सेप्ट था कि एबनॉर्मल लॉस का नुकसान कहाँ जाता है? फटाफट से बताओ एबनॉर्मल लॉस का नुकसान कहाँ जाता है? पी एंड एल में। थोड़ा नया आ गया, मुझे ये बताओ हमारे यहाँ पर एबनॉर्मल लॉस से चोरी हो गई तो दो नुकसान हुए हैं, फटाफट से बताओ दो नुकसान कौन कौन से हुए हैं?
चोर सामान चोरी करके चले गए, एक तो सपना टूटा, टूटा कि नहीं टूटा? जब वो सामान चोरी करके चले गए तो तुम्हारा सपना टूटा कि नहीं टूटा? तो जब सपना टूटा तो क्या एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट हो जाएगा? एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट हो जाएगा। कितने रुपए से? जितने रुपए का सपना टूटा। इसके अलावा क्या आपका कॉस्ट का भी लॉस हो गया? जो आपका सामान का कॉस्ट था वो भी लॉस हो गया, वो कहां जाएगा? वो आपके पास यहां पर ट्रांसफर हो जाएगा। ओके, दूसरी बात, अगर नॉर्मल लॉस होगा तो क्या होगा? अगर नॉर्मल लॉस होगा तो क्या होगा? मुझे यह बताओ, नॉर्मल लॉस का खर्चा किसको उठाना चाहिए? नॉर्मल लॉस, नॉर्मल लॉस का खर्चा, हालांकि नॉर्मल लॉस में भी दो लॉस हो रहे हैं, क्या नॉर्मल लॉस में भी दो लॉस हो रहे हैं? सपना टूट रहा है, फटाफट से बताओ, क्या सपना टूट रहा है? The answer is yes. क्या कॉस्ट का भी लॉस आ रहा है? The answer is yes. मुझे फटाफट से बताओ, ये सपना टूटने वाला कहां जाना चाहिए? अगर सपना टूटा तो कहां जाना चाहिए? जितने का सपना टूटा, क्या हम डेबिट कर देंगे ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट को? जो उसका लोड है वो डेबिट कर देंगे। हम्म, जितने की कॉस्ट का लॉस है, क्या ये इनडायरेक्ट खर्चा है कि डायरेक्ट खर्चा है? फटाफट से बताओ। जितनी भी कॉस्ट का लॉस है, नॉर्मल लॉस की कॉस्ट का, ये कौन सा खर्चा है? कभी कह रहा है इनडायरेक्ट, कभी कॉन्सेप्ट याद करो, कल वाली क्लास डाउनलोड करके दोबारा देखना कि नॉर्मल लॉस फ्रीक्वेंट है, सबको हो रहा है, धंधे में हो रहा है, रिकवरी हम कस्टमर से करते हैं, कौन सा लॉस है? नालायक, कभी डायरेक्ट है, ये डायरेक्ट है तो दूसरा पार्ट भी कहां जाएगा? डेबिट करेंगे branch adjustment account with cost. मैं इससे क्रक्स क्या निकाल सकता हूं? नॉर्मल लॉस पूरा का पूरा कहां जाएगा? नॉर्मल लॉस पूरा का पूरा कहां जाएगा? पूरा का पूरा आपका एडजस्टमेंट अकाउंट में जाएगा। सर आपने ट्रेडिंग अकाउंट में मना कर रखा था, पर ये adjustment account is not a trading account, तो don't confuse. यहां लिखा है नॉर्मल लॉस नो ट्रीटमेंट, यहां लिखा है नॉर्मल लॉस डेबिट कर दो आप एडजस्टमेंट अकाउंट में। और भूल मत जाना अपने पास, मैं भी इसके सवाल किए नहीं है तो आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा, अभी हम सवाल कर लेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब मेरा आपसे यह कहना है, <clears throat> बात हो ही रही है तो एक बात और कर दूं। अगर मान लो आप प्रॉफिट ब्रांच लेवल पर कर रहे हो, आहा हा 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 हा, यदि तुम प्रॉफिट ब्रांच लेवल पर कर रहे हो तो ब्रांच के पास किताबें तो है नहीं, बट प्रॉफिट ब्रांच कैलकुलेट कर रही है। ऐसा हो सकता है क्या? ब्रांच के पास किताबें तो है नहीं, प्रॉफिट ब्रांच कैलकुलेट कर रही है। क्या ऐसा हो सकता है कि मैं ब्रांच से बोलूं कि भाई ब्रांच तुम भी तो समझदार हो, बिना किताबों के मैं प्रॉफिट तुम्हारा निकाल सकता हूँ तो तुम नहीं निकाल सकते? डायरी से मैं निकाल सकता हूँ प्रॉफिट तो तुम नहीं निकाल सकते? तुम भी तो निकाल सकते हो। तो तुम अपना प्रॉफिट डायरी से निकालकर मुझे भेजो। Can this happen? फटाफट से बताओ, <clears throat> can this happen? The answer is yes. ये बताओ, ऐसे केसेस में भी आपके पास कुछ मेथड आ जाता है। जब यहाँ पर आ जाता है तो यहाँ कौन-कौन से मेथड आते हैं? एक का नाम है फाइनल अकाउंट मेथड, दूसरे का नाम है stock and debtor method. Debtor method कभी ब्रांच लेवल पे नहीं हो सकता। ब्रांच लेवल पे डेटर मेथड क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ब्रांच के पास हेड ऑफिस का कोई एक्सेस नहीं है, कोई इंफॉर्मेशन का एक्सेस नहीं है। इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ डायरी पर बेस्ड मेमोरेंडम तरीके से प्रॉफिट ढूँढने का तरीका दो ही है। मुझे यह बताओ, क्या ये सेम वही मेथड्स हैं जो आपने यहाँ पर लिखे हुए हैं? सेम वही मेथड्स हैं? The answer is yes, but with one difference. जानते हो क्या? जब आप फाइनल अकाउंट मेथड लगाओगे तो you will be comparing cost versus sale, but cost to whom? फटाफट से बताओ, cost to whom? Cost to branch. तो you will be comparing IP versus sale. आहा हा हा, you are going to get जो आपका सरप्लस अभी निकला था ना, वो निकल कर आएगा इसमें। पर क्या इंस्टीट्यूट ये पूछ सकता है? The answer is yes. Okay, तो यहाँ पर ये आएगा। और स्टॉक एंड डेटर मेथड में भी अगर आप अपने पास एडजस्टमेंट अकाउंट बनाओगे तो मलाई अकाउंट में कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि हर चीज आईपी पर है तो बात ही खत्म। हेड ऑफिस को, ब्रांच को कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ सरप्लस आ जाएगा। अभी प्रैक्टिस करेंगे, मैंने कराई हुई नहीं है। तो मेरे को एक बात बताओ, इतना सब कुछ करने के बाद फिर मैं आपको इंडिपेंडेंट पे ले जाके सोचने को कहूँगा कि अब देखो, अब किताबें हैं, अब सोचो क्या होगा। फिर मैं बोलूँगा विदेश में चले चलते हैं, वहाँ पर जाकर सोचो। क्या आपको बार-बार अपने दिमाग का डेटा चेंज करना पड़ेगा कि अच्छा यहाँ से ये कैसे करें, अच्छा यहाँ से ये कैसे करें? This makes this, this topic little bit complex, not tough, complex. क्योंकि बच्चा प्रैक्टिस करेगा नहीं, वो कह रहा है भाई साहब गधा हूँ, काम नहीं करूँगा, जो मर्जी करवा लो, डंडे मारो, कुछ करो, काम नहीं करूँगा। और इंस्टीट्यूट कह रहा है बोझ पे बोझ डालो, ये काम नहीं करेंगे, बोझ पे बोझ डालो। आप समझ में आ रही है बात? गधा मत बनो, घोड़ा बनो, दौड़ो, फुर्ती से दौड़ो, सामान डालो और फुर्ती से दौड़ो। ओके,